हेलो फ्रेंग्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अप्लोड करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सा दोश्वरत प्रतेक माह में दोबार कृष्ण और सुकलपक्ष की त्रयोदशी तिथी को रखा जाता है। यह वरत भगवान शिव और माता पारवती को समर्पित है। इस दिन भगवान शिव की अरादना प्रदोशकाल यानी की रात के मिलन का समय अर्थाद शाम के समय करने की मानिता है। पूजा के दिन रखा जाएगा पूजा का शुमूरत होगा सायकाल 5 बचकर 49 मिनट से 8 बचकर 20 मिनट तक पूजा की कुलवदी 2 घंटे 31 मिनट की होगी अश्विन कृष्ण तेरोदेसी प्रारंब होगी 17 अक्टूबर सायकाल 5 बचकर 49 मिनट पर अश्विन कृष्ण तरोदेसी समापत होगी 18 अक्टूबर सायकाल 6 बचकर 7 मिनट पर तरोदेशी तीथी के दिन सुब़ जल्दी उटकर इसनान के बाद वरत का संकल पिलें और भगवान शिव की पूजा के लिए शिव रतिमा पूजा इस्थल पर इस्थापित कर लें अब पूजा में भगवान शिव का जल से अभिशेक कर उन्हें बेल पत्र, धूब दीप, चंदन, फल, पान, सुपारी, सभी पूजन सामंगरी हर्पित करें और भगवान शिव के सांस साथ मापारवती की भी पूजा करें यह रवी प्रदोश है और रवी वार का संबंद सुर्यों से होता है इसलिए इस दिन सुर्य पासना भी जरूर करें जिस जातक कि कुंडली में सुर्य कमजोर हो उसे यह वरत करने के सांथ ही भगवान शिव के सांस सुर्य भगवान को जलकारग देकर उनकी उपासना करनी चाहिए इससे सुर्य संबंदी सारी परिशानियां दूर हो जाती हैं रवी प्रदोश व्रत उपाए शास्त्रों में रवी प्रदोश भगवान सुर्य और भूले नात की विशेश कृपा प्राप्त करने का दिन है इसलिए यदि इस दिन व्रत रपकर कुछ उपाई किये जाएं तो व्यक्ति को भगवान शेफ के साथ साथ सुर्य भगवान की विशेश कृपा और मनुकामना की प्राप्ती होती है तो आईए जानते हैं रवी प्रदोश के दिन कौन से उपाई व्यक्ति को जीवन में सफलता दिलाते हैं यदि संबा हो तो रवी प्रदोश का व आज के दिन इस उपाय से व्यक्ति को जीवन में सफलता की प्राप्ती होती है शाम के समय अर्थात प्रदोशकाल में भगवान शिव को पंचा मृत से स्नान कराकर साबु चावल की खीर अरपन करने से मनुकामना पूरी होती है यदि रवी प्रदोश के दिन सूरिश रोत का तीन बार पाट किया जाए तो घर में सुख सम्रदी का वास होता है इस दिन प्रदोशकाल में शिवलिंग की पूजा करने से चंद ग्रह संबनित दोजवी समाप्त हो जाते हैं अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर करना ना भूले